आज के छोटे से वीडियो में बात करने वाले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। आपने नोटिस किया होगा कि आपके घर में कभी भी जब हेवी लोड को ऑन कर रहे होते हैं, जैसे कि washing machine, fridge, water heater, तो इस वक्त होता है कि आपके घर की जो light है उसकी जो intensity है वो थोड़ा रिड्यूस हो जाती है, वो डिम हो जाता है। तो इसके पीछे का क्या रीज़न है, इस तरीके के सवाल जो है आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है और वो जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि आपकी जो कंसेप्चुअल क्लियरिटी है, आपने जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट पढ़े हैं उसको आप प्रैक्टिकली कैसे रिलेट कर पाते हैं। और ऐसा भी देखा गया है जब हम बहुत ही हाईली इंडक्टिव लोड को स्टार्ट कर रहे होते हैं, जैसे कि आपका मोटर है या वॉशिंग मशीन की बात करें या एसी की बात करें, तो इस वक्त जो है थोड़े से टाइम के लिए आपका जो light है वो बंद होकर के चालू होता है, फ्लिकर करता है। तो ये फ्लिकर भी क्यों कर रहा होता है, उसके पीछे का रीज़न के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जाना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो इस सवाल को इतना भी सीधा समझने का गलती मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप electrical के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि भाई ये जो स्पीड की बात कर रहे होते हैं या intensity की बात कर रहे हैं, light की intensity की बात कर रहे हैं, ये सारा जो कहानी है वो voltage के आसपास घूम रहा होता है। आप किसी भी light के अक्रॉस या किसी भी फ़ैन के अक्रॉस, किसी मोटर के अक्रॉस जो voltage है वो अगर इंक्रीज़ कर रहे होंगे तो आपकी फ़ैन की स्पीड बढ़ रही होगी, आपकी light की intensity बढ़ रही होगी और आपका पंखा जो है तेज़ घूम रहा होगा। और दूसरी तरफ अगर आप इस voltage को रिड्यूस कर रहे होंगे तो आपको दिख रहा होगा कि हाँ भाई आपका जो मोटर का स्पीड है वो कम हो रहा है, फ़ैन जो है हल्का घूम रहा है, आपकी light की जो intensity है वो कम हो रही है, आपका डिम हो गया। तो ये जो voltage है ना, यही सब चीज़ को कंट्रोल कर रहा होता है। और ये चीज़ मैंने आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखाया था। मैंने एक मोटर लिया था छोटा सा, दो बैटरी लिया था, एक नाइन वोल्ट का बैटरी था, एक वन पॉइंट फाइव वोल्ट की बैटरी था। नाइन वोल्ट का बैटरी से मोटर चलाया, फिर उसके बाद वन पॉइंट फाइव वोल्ट की बैटरी से चलाया और आपने देखा कि भाई जब मैंने वन पॉइंट फाइव वोल्ट की बैटरी से चलाया तो मोटर का जो स्पीड था वो स्लो हो गया था हमारे नाइन वोल्ट के कंपैरिजन में। तो यहाँ से आपको क्लियरली समझ में आ रहा था कि जैसे ही हमने नाइन से वन पॉइंट फाइव किया तो voltage कम किया तो हमारा स्पीड भी कम हो रहा है। तो वैसे ही अब light के टर्मिनल voltage को अगर आप कम करेंगे तो आपको इसकी intensity भी जो है कम होती हुई दिख रही होगी। पर आपको तो पता है कि आपके घरों में जो है पैरेलल कनेक्शन हम कर रहे होते हैं, यानी कि जितनी भी electrical अप्लायंसेज होते हैं वो सब आपस में जो है पैरेलली कनेक्टेड होते हैं। और आपको ये पता है कि पैरेलल कनेक्शन में जो टर्मिनल voltage होता है वो कांस्टेंट होता है, यानी कि आपके जितने भी टर्मिनल voltage, जितने भी अप्लायंसेज यूज़ कर रहे हैं उन सब के अक्रॉस जो voltage है वो कांस्टेंट है। तो फिर भाई ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हम जानते हैं कि जो intensity है light की, जो पंखे की स्पीड है, सब कुछ voltage के ऊपर डिपेंड कर रहा है। voltage आपका कांस्टेंट है, हाँ करंट चेंज होगा, लोड अपने हिसाब से करंट खींच रहा होगा, वो अलग बात है, पर voltage तो आपका कांस्टेंट है ना। फिर ऐसा क्यों हो रहा है भाई, फिर intensity कैसे कम हो जा रही है? क्योंकि intensity तो voltage के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। तो ये है एक्चुअल हमारा सवाल। तो बात कुछ ऐसी है कि जब भी इंजीनियरिंग में हम पढ़ रहे होते हैं ना, जब आपको पढ़ाया जाता है तो हमेशा जो है आइडियल सिनेरियो जो है कंसिडर करके बताया जाता है। आप अक्सर जो है सर्किट वगैरह बनाते हैं तो लोड बनाते हैं, सोर्स बनाते हैं, voltage लिख रहे होते हैं, सब कुछ लिख रहे होते हैं, और आप भूल जाते हैं वो जो डंडी डंडी आपने बनाया है, आपने सबको लोड और सोर्स को कनेक्ट किया है, वो भैया डंडी वायर है और वायर का अपना रेजिस्टेंस होता है। वायर का अगर रेजिस्टेंस है, जहाँ रेजिस्टेंस आया वहाँ पे वो करंट को फ्लो को अपोज करेगा और साथ ही साथ वो voltage ड्रॉप करेगा। इसके बारे में मैंने अच्छे से बताया। रेजिस्टर दो ही काम कर रहा होता है, करंट को लिमिट कर रहा होता है, दूसरा voltage को ड्रॉप कर रहा होता है। तो ये जो वायर का जो रेजिस्टेंस होता है वो आमतौर में काफ़ी कम होता है, इसी वजह से आप इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं ताकि चीज़ें आपकी आसान हो, सिंपल हो, कैलकुलेशन ईजी हो, आप ईजिली स्टडी कर सके, ईजिली जो है आप चीज़ों को एनालाइज कर सके।
बट कई बार ये कम रेजिस्टेंस भी जो है काफ़ी ज़्यादा voltage ड्रॉप करके आपको देता है। इस चीज़ को अच्छे से समझाने के लिए मैंने आप लोगों के लिए जो है सर्किट बना दिया है। घर में जिस तरीके से हमारा कनेक्शन होता है, पैरेलली जिस तरीके से कनेक्टेड होता है सारे लोड सोर्स में यहाँ पे देखिए 220 वोल्ट हम दे रहे होते हैं आरएमएस वैल्यू, और यहाँ पे जो है आपके डिफरेंट डिफरेंट लोड कनेक्टेड है, जैसे कि light है, और हर एक लोड का जो है अपना अपना करंट रेटिंग होता है, यानी कि लोड डिसाइड करेगा कि हमको कितना करंट चाहिए, राइट। यही तो मैंने आपको बताया था लोड के बारे में, एक लोड और करंट के बीच में रिलेशन भी अच्छे से मैंने आपको समझाया था। तो जैसा कि आपको पता है कि आपके घरों में दो वायर आ रहा होता है, एक फेज़ होता है, एक दूसरा न्यूट्रल होता है। तो यहाँ भी मैंने उस तरीके से ही बनाया, एक फेज़ दिखाया, एक न्यूट्रल बनाया है, और डिफरेंट डिफरेंट स्विच यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, S one, S two, S three, S four. तो जैसे जैसे स्विच को ऑन कर रहे होते हैं वैसे वैसे आपका सर्किट कंप्लीट हो रहा होता है और करंट फ्लो हो रहा होता है। और कितना करंट फ्लो होगा वो लोड डिसाइड करेगा, उसका जो करंट रेटिंग है। यानी कि मान लीजिए अगर मैं वो कहता हूँ कि जो light का करंट रेटिंग है वन एम्पेयर है, तो इस वाले सर्किट से जो हमारा वन एम्पेयर का करंट फ्लो होगा। और ये जो वायर है इसका भी अपना रेजिस्टेंस होता है, जैसे कि आपको बताया मैंने। तो लाइन रेजिस्टेंस मान लीजिए टू ओम है, तो ये वैल्यू जो है मैंने ऐसे रैंडमली सिलेक्ट कर लिया, जो एक्चुअल वैल्यू है वो काफ़ी डिफरेंट हो सकता है, पर समझने के लिए काफ़ी सही है। तो जैसे ही आपने स्विच ऑन किया तो आपका सर्किट कंप्लीट होता है और करंट फ्लो होना स्टार्ट होता है। तो मान लीजिए वन एम्पेयर करंट रेटिंग है तो वन एम्पेयर का करंट फ्लो होता है। तो क्या 220 वोल्ट पूरा का पूरा ये light के पास पहुंच जाएगा? नहीं, नहीं पहुंचेगा, क्योंकि वायर का रेजिस्टेंस आपका टू ओम है। तो इस वायर रेजिस्टेंस की वजह से आपका voltage ड्रॉप होगा। अब ये voltage ड्रॉप कितना होगा वो कैसे कैलकुलेट करते हैं? V is equal to I R इस इक्वेशन से कैलकुलेट करते हैं। यानी कि voltage ड्रॉप आपका किस किस चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है? वो डिपेंड कर रहा होता है कि आपका वायर का रेजिस्टेंस कितना है, जैसे कि मैंने टू बताया यहाँ पे है, और इसके अंदर से करंट कितना फ्लो हो रहा है। मैं कह रहा हूँ कि वन एम्पेयर फ्लो हो रहा है क्योंकि आपने सिर्फ light को ऑन किया है तो वन एम्पेयर का करंट फ्लो हो रहा है, और टू एम्पेयर का रेजिस्टेंस है, तो यानी कि V is equal to I R two into one यानी कि टू, टू ओम, टू वोल्ट का जो है आपका voltage ड्रॉप यहाँ पे देखने मिलता है। तो voltage ड्रॉप का मतलब क्या है? यानी कि जितना voltage आप दे रहे हैं ना उतना voltage पहुंचता नहीं है, कुछ voltage जो है लॉस हो जाता है। तो कितना voltage लॉस हो रहा है? टू voltage लॉस हो रहा है, तो पहुंचेगा कितना? दो सौ अठारह वोल्ट आपको देखने मिलेगा, यानी कि light के अक्रॉस जो है आपको टू हंड्रेड एटीन वोल्ट मिलेगा और आपका light जो है जलता हुआ आपको दिख रहा होगा। फिर हमने क्या किया, हम एसी को भी ऑन कर देते हैं, और मैं कह रहा हूँ कि मान लीजिए कि एसी का जो करंट रेटिंग है वो थ्री एम्पेयर है, तो अब टोटल करंट कितना सोर्स से वो डिमांड कर रहा होगा, यानी कि सोर्स से कितना करंट आ रहा होगा, वो क्या वन एम्पेयर आएगा अभी भी? नहीं नहीं नहीं, अभी एसी आपका तीन एम्पेयर करंट ले रहा है, light जो है वन एम्पेयर करंट ले रहा है, यानी कि टोटल करंट जो है वो फोर एम्पेयर फ्लो होगा। तो फोर एम्पेयर कहाँ से फ्लो होगा? यहाँ से फ्लो होगा। तो क्या अभी voltage ड्रॉप जो लाइन ड्रॉप हो रहा था वो अभी भी टू ही वोल्ट होगा? नहीं होगा, क्योंकि करंट का वैल्यू चेंज हो गया, करंट का वैल्यू चेंज हो गया तो आपका voltage ड्रॉप भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि जो voltage ड्रॉप है V equal to I R, मतलब करंट के ऊपर डिपेंड हो रहा होता है। यानी कि अब जो voltage ड्रॉप है वो एट वोल्ट का होगा और टर्मिनल voltage जो है light के अक्रॉस वो दो सौ बारह वोल्ट का हो जाएगा। यानी कि देख रहे हैं पहले आपका दो सौ अठारह वोल्ट था, अभी दो सौ बारह वोल्ट हो रहा है। मान लीजिए फिर और एक लोड को हमने स्टार्ट कर दिया, यानी कि आपका वाटर हीटर को ऑन कर देते हैं। वाटर हीटर को ऑन करेंगे तो वाटर हीटर का मान लीजिए थ्री एम्पेयर का रेटिंग है, तो थ्री एम्पेयर यानी कि ये थ्री ले रहा है, एसी थ्री ले रहा है और ये वन ले रहा है, तो टोटल आपका कितना हो गया, यानी कि टोटल जो है सेवन एम्पेयर का करंट जो है वो डिमांड कर रहा होगा। तो सेवन एम्पेयर को अगर डिमांड कर रहा होगा तो आपका लाइन ड्रॉप भी बढ़ रहा होगा, कितना होगा, फोर्टीन वोल्ट जो है अभी आपका ड्रॉप हो जाएगा, यानी कि टर्मिनल voltage जो आपको दो सौ छह देखने मिलेगा। तो जैसे जैसे आप देख रहे हो कि हम लोड बढ़ा रहे हैं, वैसे वैसे जो लाइन ड्रॉप है आपका बढ़ रहा है और आपका टर्मिनल voltage जो है कम हो रहा है। और इसी में मान लीजिए कोई हेवी मोटर जो है आप अपने घर में चला देते हैं और आपको पता है कि मोटर जब स्टार्ट हो रहा होता है उस वक्त बहुत ही ज़्यादा करंट वो ले रहा होता है, मतलब अपना रेटिंग से जो है वो पाँच से दस गुना करंट जो है ले रहा होता है। तो अगर मान लीजिए फाइव एम्पेयर करंट रेटिंग है, अगर दस गुना ज़्यादा लेता है तो पचास एम्पेयर करंट जो है कुछ समय के लिए वो खींच रहा होगा। और पहले जो है आपका फोर्टीन एम्पेयर का लोड है तो मतलब fourteen plus fifty sixty four ampere जो है आपका सोर्स है वो खींचने की कोशिश करेगा। यानी कि अब जो voltage ड्रॉप होगा वो एक सौ अट्ठाईस होगा, यानी कि ये एक सौ अट्ठाईस कुछ टाइम के लिए होगा, बहुत कम टाइम के लिए। तो इतना अचानक से voltage ड्रॉप हो जाता है, इसी वजह से आप देखते हो कि कभी फ्लिकर करता है, मतलब अचानक से बंद होकर स्टार्ट होता है। तो आपको समझ में आ गया कि कैसे जो है टर्मिनल voltage आपका चेंज हो रहा होता है जैसे जैसे आप लोड इंक्रीज कर रहे होते हैं। अब आपने ये नोटिस किया होगा, जब इन्वर्टर आप यूज़ कर रहे होते हैं तो वहाँ पर आप देखते हो कि बहुत ज़्यादा जब आप लोड कनेक्ट कर देते हो तो वहाँ पे हर कुछ जो है स्लो चल रहा होता है, फ़ैन स्लो चल रहा होता है, light जो है आपका कम intensity में चल रहा होता है। तो उस वक्त हम कह रहे हो कि आपने ओवरलोड कर दिया हमारे इन्वर्टर को। तो ओवरलोड का मतलब क्या है ये भी आपको समझ में आ गया, और ओवरलोड के वजह से क्यों जो है हमारा सारे जो अप्लायंसेज है वो अपने कम intensity में काम कर रहा है। और एक इंपॉर्टेंट बात बता दें यार, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार ऐसा तो कभी हमने देखा ही नहीं कि light फ्लिकर कर रहा है, intensity कम हो गया जब भी हमने एसी ऑन किया। तो ये सारी चीज़ जो है ना आपको incandescent bulb में ही देखने मिलेगा। मुझे पता है कि अभी के टाइम में हर जगह जो है एलईडी ट्यूबलाइट यूज़ कर रहे हैं और वहाँ पे जो है पूरा अलग ही कहानी चल रहा है, मतलब वहाँ पे आपका डीसी कन्वर्टर हो रहा होता है, तो बाहर की कहानी कुछ भी है voltage की, पर अंदर की कहानी सेम होती है। वो जो है रेगुलेटर होता है जो कांस्टेंट voltage आपको आउटपुट में दे रहा होता है हमारे ट्यूबलाइट को, और उसके हिसाब से वो चल रहा होता है। और आपको फ्लोरेसेंट लैम्प में भी जो है ये देखने मिलेगा, पर वो उतना ज़्यादा नोटिसेबल नहीं होता है, बट हाँ वहाँ भी देखने मिलेगा आपको। पर ये जो incandescent bulb है ना, वो जो पहले के टाइम पे आप हंड्रेड वाट का बल्ब यूज़ करते थे, पीला कलर का वो light देता था, तो पर वो अगर आपके घर में है ना तो आप क्लियरली देख पाओगे, अपने आंखों से नोटिसेबल होता है। जब भी आपको हैवी लोड ऑन करोगे तो वहाँ पर हल्का सा फ्लिकर करता है या उसकी intensity जो है हल्की रिड्यूस हो जाती है। अगर बहुत सारा लोड अगर घर में यूज़ कर रहे हो तो उसका intensity जो है काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। तो अगर आप लोड और करंट के बीच के रिलेशन को और गहराई से समझना चाहते हैं तो ऊपर वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आप ये समझना चाहते हैं कि भाई ये जो वायर हम यूज़ में ले रहे हैं, ये different different wire, different different company के वायर को अगर हम यूज़ करते हैं तो क्या हमारी बिजली में बचत होती है? क्योंकि ऐसे बहुत सारी कंपनी होती है जो क्लेम करती है कि भाई हमारे कंपनी का वायर यूज़ करो आपकी बिजली में बचत होगी। तो कितनी सच्चाई है जानना चाहते हो तो नीचे वाले वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके बताएं, कोई सवाल रहेगा तो कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं वीडियो में, टिल then bye bye.